Hello guys, welcome back to my new videos. बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में, कल किस तरीके से प्लानिंग कर सकते हैं। आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अगेन बोरिंग दिन था, साइडवेज दिन था। ये एक्सपेक्टेशन पहले से थी because मैंने आपको बताया था कि मार्केट में जिस दिन मूव आता है या जिस दिन आपके बढ़िया ट्रेड बनते हैं उसके अगले दिन मार्केट मोस्टली साइडवेज हो जाता है। अब सबसे पहले देख लेते हैं हमारी आज की ट्रेड्स, आज का प्रॉफिट क्या दिया था क्या नहीं दिया था, then discuss करेंगे कल क्या हो सकता है और कल मैंने आपको क्या बताया था। तो जाएंगे अपने टेलीग्राम के ऊपर, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, 1.6 के सब्सक्राइबर, जाके इसको ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मॉर्निंग में मैंने आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल दिया, आज मैंने आपको कोई भी स्कैल्प नहीं दिया because मुझे नहीं लगा कहीं पर सेफ कि आपको स्कैल्प देना सेफ रहेगा, इसलिए नहीं दिया। हमने अपने मेंबर्स को पहले ही ट्रेड दी, पहले ही 5 मिनट 50 पॉइंट का मूव कैप्चर करवाया। उसके बाद काफ़ी टाइम लगा हमें दूसरी ट्रेड के लिए। Then हमारी एक और ट्रेड बनी 350 से 365, बहुत ही छोटा। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आई है बताऊंगा। banknifty में सिर्फ 15 पॉइंट का मूव आया, जबकि अगर आप देखोगे इंडेक्स में तो इंडेक्स में 70 पॉइंट का वहाँ से मूव था। तो प्रीमियम का डिके चल रहा था, थोड़ा दिक्कत था मॉर्निंग में, इसलिए ये ट्रेड बढ़िया नहीं बना, अदरवाइज 35-40 पॉइंट का बन जाता। Then हमने काम किया 1 बजे के बाद 20 पॉइंट का मूव मिला, then 30 point का मूव मिला Nifty बैंक में, और NIFTY 50 में इसमें पहले स्टॉप लॉस लिया और उसके बाद हमको टारगेट मिला। देखो 142 में दिखाऊंगा कहाँ पर ये ट्रेड दी थी, क्या हमारा व्यू था, व्यू सही था, लेकिन पहले मार्केट ने स्टॉप लॉस लिया 1:42 पे। बताऊंगा मैं अभी आपको। मेंबर्स के प्रॉफिट आप देख सकते हो, banknifty में प्रॉफिट ये यहाँ पर 169 पे लिया, 179 पे बेचा, 180 क्वांटिटी देख लेना, 300 पे लिया, 312 पे लिया, 180 क्वांटिटी, उसका 863, उसका 300, 100, 200, 250, 700, 200, 500, 700 और 1200 I think, बस इतना ही है। तो कुछ खास काम नहीं हुआ आज के दिन, लेकिन जो हुआ डिसेंट है, बहुत ज़्यादा लोग एक्टिव नहीं थे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं 1:45 पे मैंने ट्रेड, ओके मैंने ट्रेड कहाँ पे दिया था बता देता हूँ आप लोगों को, क्या व्यू था हमारा, सो that आपको समझ में आए कि हमने ट्रेड कहाँ दिया था और क्या गलती हुई। गलती नहीं बोलेंगे, बस मार्केट का मोमेंटम ऐसा था। हमने ट्रेड दिया था इस लो के नीचे, मार्केट आता है, पहले एसएल लेता है, then वापस से जब निकलता है तो हमको एक बढ़िया सा डाउन साइड में मूव कैप्चर करने को देता है, लेकिन पहले एक एसएल लेके गया। तो ये मतलब आज Nifty का ट्रेड क्या था, एक एसएल लगा तो एक टारगेट मिला, यानी कि वो ज़ीरो हो गया। banknifty के छोटे छोटे टारगेट और मॉर्निंग में एक बढ़िया 50 पॉइंट का मॉर्निंग में टारगेट मिला, ठीक है। अब मार्केट देखें तो भैया मार्केट देखो यहाँ पे, ये मैंने कल आपको एक चीज़ बोली थी कि ये जो कैंडल बनी है Nifty और banknifty में, ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देने वाली है, आप जाके कल की वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो मार्केट पूरा दिन इसी के अंदर रहा, राइट। तो हमने कुछ गलत बोला नहीं बोला, हमने आपको क्या बोला था कि इस जोन के ऊपर हम ट्राई करेंगे कॉल साइड आने का, इस जोन के नीचे ट्राई करेंगे पुट साइड आने का। यहाँ पे देखो मार्केट ने आज कैसे ट्रैप किया। सबसे पहले मार्केट ने ट्रैप किया डे हाई पे यहाँ पे लोगों को, फिर डे लो पे यहाँ पे लोगों को, ठीक है। यहाँ पे दो बार, एक बार दो बार आज के दिन लोग ट्रैप हुए हैं Nifty के अंदर। हमने कहाँ पे प्लान किया? हमने कहीं पर भी प्लान नहीं किया, हमने प्लान किया यहाँ पर, उसमें भी हमारा एक एसएल काट के उसके बाद डाउन साइड का टारगेट निकाला है। अब बात करें कि कल की प्लानिंग क्या होनी चाहिए आप लोगों की, तो काफ़ी रिस्की प्लानिंग रहेगी कल भी। क्यों रिस्की रहने वाली है? क्योंकि मार्केट बहुत ही घटिया जोन में चल रहा है, इसको यहाँ से निकलना पड़ेगा अगर इसको कुछ बढ़िया करना है तो, ठीक है। डाउन साइड के लेवल, नेक्स्ट लेवल हमारे ऑलमोस्ट मार्केट वहीं पे है। Let's see कि कल इसके नीचे निकलता है या मार्केट यहाँ से शार्प रिटर्न लेता है, ठीक है। यही लेवल्स कल रहने वाले हैं। तो यहाँ पे लेते हैं एक स्क्रीनशॉट और कल की प्लानिंग मैं आपको बता देता हूँ कि किसके ऊपर हम प्लानिंग करने वाले। तो देखो मार्केट है हमारा ऑलमोस्ट 22,900 के आसपास, ठीक है। हमारी प्लानिंग कल रहेगी इस जोन के आसपास, यानी कि 22,960-70 के आसपास हमारी प्लानिंग रहने वाली है कॉल साइड के लिए, ठीक है। इसके ऊपर हम प्लान करेंगे call side and day low की प्लानिंग रहेगी एग्जैक्टली 22,860 के नीचे। हमारे लिए यहाँ ओपन होना मार्केट ज़रूरी है एंड ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन रहने वाला है, ठीक है। तो ये एरिया में कम से कम काम करना भैया, पहले ही बता रहा हूँ, वरना आप के पैसे लुट जाएंगे। अगर हम इसके नीचे निकलते हैं और यहाँ पे सपोर्ट नहीं मिलता है तो हमारा टारगेट 22,800 तक का रहेगा फर्स्ट टारगेट। एंड अगर हम 22,960-70 के ऊपर निकलते हैं तो पहला टारगेट छोटा है 23,000 का, और फिर हमारा टारगेट है 23,040-50 का, ठीक है। 23,000 हमारा अगेन रेजिस्टेंस बन सकता है। रेजिस्टेंस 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 बहुत बार बनाए तो अगेन बन सकता है, तो हम छोटे टारगेट के लिए ही प्लान कर सकते हैं। अगर इस एरिया में कहीं पे प्लान होगा तो वो आपको टेलीग्राम पर दिखाया जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, टेलीग्राम को ज्वाइन, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछ सकते हो। बाकी let's see कि कल कैसा दिन रहता है, होपफुली अच्छा रहे, क्योंकि आज मार्केट काफ़ी ज़्यादा साइडवेज जोन में था। Thank you so much.